सिकल सिल थारू समुदाय मा पचलो समय मा योटा ठूलो स्वास्ति समस्या करूपन देखा परेगु छ सिकल्शल समुदाय मा अलरो समस्या तर जीवन का अनगिनती पाटा हरु खोतल दई एती बेला हमी पस्चिम नेपाल को बर्दिया जिलाई पुगे का छो एवटा बेकतिले जीवनमा धीरी समस्या को भारी बुखी रहेको इसी प्रसंगमा सिकल सेल ठारु समुदाय मा पछलो समय मा एवटा ठूलो स्वास्ते समस्या का रूप मा देखा परेको छ विशेशकरी यू समस्या बाट बर्दी या जिल्ला धेरीनी प्रभावी छा हात खुटा पेट छाती धेरी दुखनी रा जन्डिसकु जस्ते लक्षन हरु देखीन थाले पची पिर्यामी हरु धेरी अस्पताल दाउना बाद्ध्य भई रहे समय मा चिकिचे खरुली रोग कु पहिचान गर्न न सकदा रोग यूटा अउसधी अरकई सेवन गर्न परने अवस्था लामो समय सम्म रही रहे कथी बिरामीलेता लामो सम्म जन्डिस एवं बाथ रोग को अुसधी सेवन गरे रोग थाम को प्रयास गरी रहे तरा रोग को पहिचान ने नवही आउसधी सेवन गर्दा रोग तसंचो भायनने बरू अनावस्यक आउसधी सेवन गर्दा रा पटक पटक अस्पताल हरुमा धाउदा धाउदा बिरामी हरुले अनेको सास्ती खिपनु का साथ है लाखु रुपीया खर्च गरना बात्य भा यहे एक दर्जन भंदा पढ़ी अस्पताल रा दर्जनों चीकित सकलाई देखाउदा पणी रोग को पहिचान हुना ना सक्दा बिरामी रा तीन का अब भाबक ले भोगनु परेको सास्ती एस्टु छा मेरो यह जेठी छोड़ी हुआ जेठी छोड़ी को अब हाथ खुटता यहां देखिए यह पूरा तला सम्मा डुख थे हो अधी बर्च भाइस तो दुखना अली लगभग लगभग हजूर को अच्छा साथ बर्चा भाइगो शार अब तो हामले एकिन गर नसाके नहों एक अब तह स्कुरисл बुख कपनी घ्र खु जारफुक पटनी घ्राउं तो サव भंधा थे खुड़ी खlles बोत लाइगा थे त्यूस्त ही गरदे करदे करदे आनी अहां हां हम हिलन उसमा नर्सिंग होम मा आयों, नर्सिंग होम बाता अब केई उपाय लागे लागे अब दुखाई उसको एक दुमे जन्द बड़ी-बड़ी हुन लागे और फेरी हामी पिलेन बार काथमंदु डायरेक्टु गए वहां गए पची बायोधा अस्पाटाल मा हामी गए रहा ब कि अब आद एकांट होस्पिराल मह गए पची त्यांद यही रोग हो भने रहा एकीन भगे उसके लागे भरशे त्यांट यही रोग लागे गरुजिए थापन अल्ड़ा कटी बार्श लागे उगे उसके उपने अब वहां यही बर्शों लागे उसके शाट आड़ा आट पैसा को येकिन गरे नो हामली एतीनी खर्जब हो वाने रा तर भय हो लगभग तीन लाख सम्मात भय हो आला सो तीन बरसा पहिले भेरी अंचल अस्पताल पाके मा पेट छाती जोरनी दुखनी रा जंडिसको जस्तेई समान लक्षण भय का बिरामी हरू पटक पटक एउटेई समुदाय बाट आउन थाले पची एस तरफ चिकित सकर को द्यान आकरसीद भय को थियो अन्त तहा बिरामी को रगत को हेमोगलोविन एलेक्ट्रोफोसीस चार्च करे पची यो रूग सिकल सेल एनिमिया भय को पुस्टि भय को हो पुस्टि भय को आए पची शीकल स्यल जांच का दाखे डी जहीं यह विडामी डरीवेट्ट्यो पईले पची पईले पईले पटनी सीकल सेल रेरली डाग्नुसी सून्थियो वाज यह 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 पट्ट्रफुट देखिईंच बननी थियो जो मई का आएको के सरु जम्मा कर लामो समय समा उपचार गरदापनी नीकु नभायरा निरास भैका बिरामी हरुले चिकित्सक्कु सलहावी ने दुखाई काम गरना पेंड किलर खाने गरेका उधारन हरु थुपरेचन यो रोग थारु समुदाय मा ठूलो समस्या का रुपमा रहे को वेला एसको पहिचान र रोग थाम को उपाय पत्ता लागे पचि भने बिरामी र अभिभावक लाई केही हाथ समभाय पनी रहात मिले कुछा हाटकुतर दुखने एक दमे बेसरी ने दुख्षा और नी चलने नसे किने इस तो हाटकुतर गरन नसे किने मेरो सोरी एर दुख्षा पहला खुटा दुख्षा और स्वसी अली बड़ी वायवन सोरी एर दुख्षा चिकित्सा करूका अनुसार सिकल सेल एनिमिया पमसानु गत रूप मासारनी रखताल पता हो यो रोग थारू समुदाय मा जनस्वास्थे समस्या के रूप मा रहे कुछ सिकल सेल एनिमिया बाट पस्चिम नेपाल मा थारू समुदाय को करीब 10 प्रतिसात जनसंख्या प्रभावीत भयको तथ्यांक छ यो रोग नौल फरासी देखी कंचनपूर को थारू समुदाय मा बढ़ी देखी कुछ सिकल सेल का बिरामी सबी भंदा बढ़ी बर्दिया रा तेस पची पाके मा फ्यला परेका छन यो सिकल सेल इनिमिया चे परकार को बंचान गत रूप मा स्वर्न सखने रखता अल पदा हो यूचे हाल थारूर मा बड़ी देखिये बनी विस्व मा चे बेबिनना चंजाती समुदारूर मा पईल देखिने देखिने देखी रहे करो हो गो यो नि नेपार में चे थारूर म अजिटल देखिये मारीकं अधिवी देखिये बंचांचान गत्तिति अल फ् còn रेकिने बंबड़ी करोविग हो थारूर में लेव अन्ने जाधियोर मा सिकल सेल डिजीट चेहीं हाल समा देखा परेकु छाइना तर युटामा मते देखा परनी ट्रेड चेहीं कोई-कोई में देखा परेकु छाइना अमार बाबुमा सिकल सेल एनिमिया भायमा यो रोग उनका संतान हरुमा सर्दे जाने रोग हो रगत परिक्षन गराई सिकल सेल भाय नवैको पत्ता लगायर बिहेवारी गर्णी हो भनी यो रोग बाट बचन सक्किने चिक चखरुको सलला हाच्छ ऎसको उपचार सम्भब चाहिं जास्ते रहघ अरू रहुत है भी अरुपच्तार नाषमी सभस्ताप ना देना को लागर दियुद श्टांटर प्रोटोगल नशार ढिष्तार गटाई पअर अप्य लेक्ली तक क्या जाना श्कतार करें शुद कि लुद इना के सानुनार परिवार का चार जना सम्मों मा सिकल सेल कुस्तम स्याद देखियेकु छ कतिपए ठाउमा चिकित स्याखरूले बिरामी हरकु रोक कुप पहिचान नगरी अउसधी दिने प्रविर्तिले धेरे बिरामी समस्यामा परेका छन बेरी अंचल अस्पताल मा मात्रोय करीब सास से भंदा बड़ी सिकल सेल का बिरामी होलो अप मा छन अन्य नीजी तथा सरकारी अस्पताल मा उपचार गराय रहेका बिरामी हरकु संख्यापनी अत्ते धीक रहेकु चिकित स्रक हरकु पनाई छ में अर्शाटी साल बाता अईली सम्मा चेन डाटा राख दाकेरी अमी सम्माची करीब सास से जाना बिर्यामी फॉलो अप मा छन सिकल्सिल एनिमिया थारू समुदाय मा जनस्वास्ते समस्या का रूप मा देखा परेपची सरकारली 2022 साल साउन देखी निसुलको उपचार को व्यवस्था सुरू गरेकु छा सिकल्सिल एनिमिया रोग लागे को प्रमाणित भएमा गरीब तथा विपन्न नागरिक उपचार को समारपत विरामी हरुको उपचार कलागी सरकारली सरकारी अस्पताल हरुबार्ट एक लाग रुपईया समको उपचार खर्च रा उसधी निसुलको उपलब धगरावना शुरू गरेको हो आल समा यो स्यवा करेब द्वी से विरामीले पाई सके का छन सरकारली थारु समुदाय मा देखियेको सिकल सिल एनिमिया रोग को पचार मा एक लाग रुपईया समुदाय मा देखियेको सम्मको खर्च निसुलक गर्ने ब्यवस्था गरे पनी बिरामीहरू रगत परिक्षन गर्दा लागने सुलक देखिये अउसधी समेद आफई किन्न बात देखन सिकल सिल एनिमिया भहे नभयको एकीन गर्ना बिरामीको रगत को हेमोगलोविन उलेक्ट्रोफोसिस जाच करने हुँछ तरह इसका लागी आवस्चक परने HPLC मेशिन पस्चिम नेपाल का कुनेपनी सरकारी अस्पताल हरूमा छाईना जसले गर्दा इलेक्ट्रोफोसिस जाच का लागी विरामीहरू को रगत को नमुना संकलन गरी भारत पठाउनू फरने अवस्था छा इसको कंफरम टेस्ची हाल समा पनी इंडिया में ब्लोर्ड स्याम्पल जाँचा कोता बर्षा पनी नेपाल सरकारी असमा कुशिज गरेको इस पाली सुनना मा आएको छा विविन्ना अंचल अस्ट लरू जहां रते शिकल्सर को बढ़ामी बड़ी छन तोस्ति दनगाडी अपाल गन्ज बुटोल इसमा योटा-एउटा मेशिंचे अनुदेशा बनने सुनिक छो रोगले थलियेरा अस्पताल मा आयका बिरामी हरुकु रोग पत्ता लगाउन एक अपता देखी दस तिन समलागदा बिरामी हरुकु उपचार थाप खर्चीलो रा जहन्जटीलो हुने गरेको छा रगत परिक्षण पछी सिकल सेल एनिमिया भयकू एकीन भय पछी पनी गावी सा रजनस्वास्थे कारेले मा प्रमाणीत करायरा अस्पताल पुग न थाप एक अपता लागदा छा एसरी अस्पताल मा पुगे पनी आवस्यक परने सिकल सेल को मुख्या उसधी हाइड्रोस इूरिया उपलब्ध नहुदा बिरामी हरु फेरी समस्या मा थी समस्या भोगन बात दे छन नीयमीत अऊसधी सेवनले यो रोग निकु हुँँचा रगत परेक्षण गरा आरा बिभाहा गरने परविर्ती शुरूभाये यो रोग नियंत्रण पनी गर न सक्किन छा येस्ता उधाहरन बिस्सोमा धेरे भयको चिकित सकरुको भनाई छा तर एसका लागी सिकल सेल एनीमिया प्रभावीत समुदायमा जनचेत ना फैलाउन पनी उत्तिके जरूरी रहको धेरे को वजाई छा अजय को